तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर poco x3 Pro के लिए भी इंडियन वेरिएंट 12.5.3 को रिलीज़ कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, एंड्रॉयड 11 बेस्ड ये वर्जन आया है। और भाई साहब मैं बात करूँ तो बस जस्ट मैंने इसको इंस्टॉल किया है और आपको बताने के लिए कि भाई साहब अपडेट आ चुका है, जा करके फटाफट से आप लोग अपडेट चेक करिए, आपके पास भी अपडेट आ चुका होगा था। मेरे पास अपडेट आ गया था तो मैंने इसको अपडेट कर लिया है और इसका ही वीडियो अब पहले आने वाला है, क्योंकि आपके लिए अपडेट का वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको अपडेट भी करना होगा। हालांकि अभी तक आप इसको, मेरे को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम अभी दिखाई दी है इसके अंदर, लेकिन वो मैं एक अपने फुल रिव्यू के अंदर कवर करने वाला हूँ। इसके अंदर सिर्फ मैं अपना इनिशियल यहाँ पर जो है शेयर करने वाला हूँ चीज़ें। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ मुझे यहाँ पर अभी स्टार्टिंग में ही मुझे फील हुई, थोड़ा सा यूआई लैग मुझे फील हुआ है फ़िलहाल, पता नहीं ये सच में लैग है। और इसके अंदर पोको लॉन्चर ही अभी भी देखने को हमको मिलता है। हालांकि जो एनिमेशन है वो बिल्कुल लेटेस्ट कर दिए गए हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पर ये जो एनिमेशन जेस्टर्स होती हैं बिल्कुल लेटेस्ट वाले, रिसेंट वाले देखने को मिल रहे हैं। बट बाकी मुझे पता नहीं यार, थोड़ी बहुत दिक्कत इसके अंदर मुझे अभी लगी है। साथ ही में हमको गूगल डायलर वही देखने को मिला है, कोई MIUI डायलर वगैरह का अपडेट भी यहाँ पर हमको देखने को नहीं मिला है। और यहाँ पर बात करें बाकी चीज़ों की, तो अभी मैंने सिर्फ इसको स्टार्ट किया है और मैंने चेकआउट करना शुरू किया है कि कुछ ऐसा नया मेरे को दिख जाए। और अगर हम बात करते हैं, अगर सिर्फ इंडियन इंडियन की बात करते हैं तो इंडियन इंडियन के हिसाब से थोड़े बहुत अपडेट मुझे इसके अंदर देखने को मिले, जिसके अंदर मैं यहाँ पर बता देता हूँ फटाफट से आपको। यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग आ रही होगी, ज़्यादा अपडेट नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर पूरा अलग से शूट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, इसी के साथ मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे बड़ी अपडेट जो यहाँ पर देखने को मिली है, मैं इसका पहले सबसे पहले आपको चेंज लॉग दिखाता हूँ। चेंज लॉग के अंदर हम यहाँ पर चलते हैं व्हाट्स न्यू के अंदर। तो व्हाट्स न्यू में ये सबसे पहली चीज़ इसने लिखी है, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो 12.5.3.0 है। इसके अंदर जो यहाँ पर सिक्योरिटी पैच हमको देखने को मिला है वो बिल्कुल लेटेस्ट है। एंड्रॉयड सॉरी यहाँ पर जून के सिक्योरिटी पैचेस हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर चलते हैं व्हाट्स न्यू के अंदर और क्या कुछ नया इसके अंदर देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो ये अभी तक आपको 12.5 देखने को नहीं मिला था, तो 12.5 इंडिया के अंदर भी देखने को यहाँ पर मिल गया है। उसके बाद लिखा भाई ट्वेंटी टाइम फास्टर हो गई इसकी रेंडरिंग पावर स्पीड जिसे कहते हैं। उसी के अलावा यहाँ पर भी लिखा है कि भाई ये लाइटर हो गया है और फास्टर हो गया और ड्यूरेबल हो गया और अलाना हो गया, फलाना हो गया। इसके बाद ही यहाँ पर जो है सिक्योरिटी पैचेस को यहाँ पर दो महीने पहले के थे, उसको अपडेट करके अभी जून का कर दिया गया है, यानी पिछले महीने के मिल गए आपको। चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं। तो इसी के अलावा नोट्स के अंदर काफ़ी सारे अपडेट्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर शॉर्टकट्स वगैरह आप क्रिएट कर सकते हो और मतलब नोट्स के अंदर काफ़ी सारे अपडेट्स पहले भी आ चुके हैं जिसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ। हालांकि मैंने इतना मेजरली लोग पता नहीं कितने यूज़ करते हैं नोट्स को, मैं यहाँ पर पर्सनल प्रेफरेंस में बताऊँ तो इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ। डायनामिक लेआउट्स इसके अंदर देखने को हमको मिल गई है। यहाँ पर मैप, एक कॉम्प्लेक्स मैप वगैरह, माइंड मैप आपने सुना होगा, वो इसके अंदर आप कर सकते हो। तो ये तो बहुत पहले ही आ गए थे फीचर्स जिसको मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ काफ़ी पहले यार, करीबन छः सात महीने या ऐसे पाँच छः महीने करीब पहले ये फीचर्स सारे हमको इंट्रोड्यूस हो गए थे। उसके बाद आप यहाँ पर स्केच वगैरह भी हो गया और यहाँ पर बहुत सारी छोटी छोटी यहाँ पर नोट्स को मतलब टोटली अपडेट किया गया।
स्टेटस बार के अंदर यहाँ पर आपको जो है नोटिफिकेशन शेड्स के अंदर जो कुछ इश्यूज़ देखने को मिल रहे थे, लाइक यहाँ पर एनिमेशन जो लैग यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा था, एनिमेशन फ्रोजन। अगर मैं बात करूँ तो हल्का सा लैग ना MIUI में अभी भी जब मैं ये नोटिफिकेशन पैनल खोल रहा हूँ ना तो मुझे हल्का सा लैग यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर मैं बिल्कुल फ्रैंकली बोलूँ वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ में मैंने रखा हुआ है और मुझे हल्का सा अभी भी लैग मुझे देखने को मिल रहा है। तो देखिए आपके सामने ही है, हल्का लैग आप खुद ही महसूस कर पाएंगे यहाँ पर। मैं ये बात अपने आप से नहीं बोल रहा हूँ, बट मैं महसूस कर रहा हूँ, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपका जो है अनलॉक फेस डिटेक्शन, जब अनलॉक होता था तो उस टाइम पे एनिमेशन फ्रोज़न हो जाता था, कुछ ऐसा सीन था, तो वो यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। और कई बार ब्लिंक कर रहा था यहाँ पर नोटिफिकेशन जब आ रहा था तो उसको फिक्स किया गया है ताकि वो यहाँ पर प्रॉपरली काम करे। और बहुत सारे छोटे मोटे यहाँ पर फिक्सेस आप लोग यहाँ पर पढ़ ही सकते हो। अगर मैं बता देता हूँ यहाँ पर लैंडस्केप मोड पे जो है प्रॉपरली डिस्प्ले नहीं हो रहा था आपका कंट्रोल सेंटर और नोटिफिकेशन पैनल, तो उसको यहाँ पर फिक्स किया गया है। एक्चुअली वो फ्लोटिंग विंडो जो आता है ना उसकी बात कर रही है। उसके बाद यहाँ पर जो है लास्ट यहाँ पर फिक्स की तरफ देख सकते हो तो notification badge were updated from incoming notification on a lock screen, और कुछ मतलब इस तरीके की और भी छोटी मोटी चीज़ें हैं जिनको यहाँ पर फिक्स किया गया है। तो इन्होंने तो इतना ही बताया, बाकी मैं यहाँ पर अभी भी लैग महसूस कर पा रहा हूँ। मैं पूरा इसका एक वीडियो आपके लिए ज़रूर से बनाऊँगा। फिलहाल के लिए शॉर्ट वीडियो था आपके लिए, मतलब शॉर्ट क्या है ये भी शायद चार पाँच मिनट का बन चुका है। तो ये इस वीडियो के अंदर मैं आपको इतना ही बताना चाहता था कि भाई अपडेट आ गया, अगर आपका मन है तो आप कर सकते हैं। और आपको जो जो चीज़ें इसके अंदर जाननी है, जो जो टेस्टिंग आपको इसके अंदर जाननी है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए फटाफट से कि क्या क्या आपको जानना है। और कमेंट करना ज़रूर करना कि भाई मेरे को ये जानना है, अनटू टू स्कोर जानना है, Geekbench score, C P U throttling, B G M I, Genshin Impact और पता नहीं क्या क्या। अगर आपको जो भी चाहिए भाई मेरे को कमेंट करके बताओ, तभी मैं आपके लिए लेके आ पाऊंगा। और सब्सक्राइब करो भाई, सबसे बड़ी बात सब्सक्राइब नहीं करते। और ये वाली वीडियो भी देख लेना अगर आपको मन करे, मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो तो ज़रूर से देख लेना। I hope आपको वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, पसंद आया तो प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को आप जरूर से लाइक कर लेना, कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। बाय।